हेलो एवरीवन, मैंने एक क्वेश्चन लिया है यहाँ पर ten to the power three and then three की पावर है टू। तो इस इस टाइप के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करते हैं? यहाँ पर एक प्रोसेस होता है, एक स्टेप्स होते हैं कि आप टॉप टू बॉटम सॉल्व करते हैं, ऊपर से नीचे की साइड सॉल्व करते हैं। तो पहले आप ये जो पावर है ना, इसके लिए सॉल्व करेंगे। इसके लिए वो कैसे, जो बेस है टेन वो लिखा रहने दीजिए, ये थ्री स्क्वायर है, थ्री की पावर टू है यहाँ, तो पहले हम इसको सॉल्व करेंगे, राइट। पहले टेन की पावर थ्री के लिए नहीं सॉल्व करेंगे, आप थ्री की पावर टू इसको सॉल्व करेंगे। तो थ्री की पावर टू कितना रहता है, थ्री टू या सिक्स नहीं लिखना, स्क्वायर है, so three into three it means it will be nine, right. तो टेन की पावर क्या हो गई यहाँ पर, नाइन। अब आप इजीली इसको सॉल्व कर सकते हैं। टेन की पावर नाइन जब आप ओपन करके लिखेंगे तो जो ज़ीरोज़ होंगे उनकी नंबर नाइन होने चाहिए। One two three four five six seven eight nine, right. तो है बहुत इजी। सिंपली आप जो टॉप से आप पावर को सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे। तो आई होप ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। ऐसे ही क्वेश्चंस देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.